Hello everyone, welcome again to learn with Dritiman. इस वीडियो में हम बहुत ही ज़रूरी बात करेंगे बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती की। 1,70,000 vacancy निकाली गई है। केवल पीआरटी की अगर हम बात करें, प्राथमिक शिक्षक की बात करें, प्राइमरी लेवल की अगर हम बात करें तो अस्सी हज़ार तक vacancy है यहाँ पर। और भारत के किसी भी राज्य से आप संबंधित हो तो आप फॉर्म भर सकते हो यहाँ पर प्राइमरी लेवल का। अभी कई बच्चे जो है यही डाउट में है कि हमें फॉर्म जो है वह किसका हमें जो है वो भरना है। हम एलिजिबल तो टीजीटी में भी हैं, पीजीटी में भी हैं और पीआरटी में भी हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट केवल पीआरटी का फॉर्म भर सकते हैं, ये दिमाग में आप बैठा लें। यदि आप टीजीटी पीजीटी का फॉर्म भरेंगे तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। बाकी ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप लोगों ने निर्देशों को पढ़ ही लिया होगा, तभी आप आवेदन कर रहे हैं। जिन्होंने नहीं पढ़ा है जरूर पढ़ें, क्योंकि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिहार लोक सेवा आयोग पटना के द्वारा ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु विस्तृत निर्देश। यदि आपने नहीं पढ़ा है तो यहाँ पर आप ध्यान से पढ़ लें, उसके बाद आप आवेदन करें। क्या होता है कि बच्चे जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन कर देते हैं, गलतियां हो जाती हैं और बाद में कहते हैं कि संशोधन की जो डेट है वो कब आएगी। तो इतनी बड़ी समस्या में पड़ने से पहले तो ये सही रहता है कि इंस्ट्रक्शन जो है वो पढ़ लिए जाएं, चाहे आप परमानेंट vacancy की बात करो चाहे कॉन्ट्रैक्ट बेस की बात करो, सारी चीज़ें आप डिटेल में पढ़ लें, उसके बाद ही जो है वो एप्लीकेशन करें। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर एक जो vacancy होती है उसका लिंक जरूर देती हूँ, ताकि वीडियो में आपको अच्छे से समझ में ना आए तो आप लिंक पर क्लिक करके और डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ लें। ठीक है, और खुद पढ़ना जो है वो काफ़ी ज़रूरी है यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो पहली बार अगर आप चैनल पर हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे जितने भी वीडियो आते हैं उनका नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को प्रेस जरूर कर लें, ताकि जो भी वीडियो बनता है उसकी खबर आपको उसी वक्त मिल जाए। क्योंकि वीडियो जो है चला जाता है और कई बार नोटिफिकेशन यूट्यूब की तरफ से नहीं आ पाता है, टाइम पर नहीं पहुंच पाता है, डेट निकल जाती है और वह फॉर्म भी निकल जाता है। ठीक है, तो मेरे द्वारा चाहे सरकारी जॉब हो चाहे कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जॉब हो, सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको वीडियो के माध्यम से दी जाती है। डिटेल में सारी चीज़ें बताती हूँ, ऑथेंटिक साइट पर जाकर बताती हूँ आप लोगों को, ताकि गलती की कोई गुंजाइश ही ना रहे। ऑनलाइन आवेदन भरने से पहले अभ्यर्थी जो है वो सुनिश्चित कर लें। क्या सुनिश्चित कर लें? अभ्यर्थी के पास वैलिड और वर्किंग ईमेल, जो वर्किंग में है ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मौजूद है, तो उसको जो है वो अंतिम परीक्षा फल प्रकाशित होने तक सुरक्षित रखेंगे। ठीक है, अब एडमिट कार्ड आएंगे आपके तो उसकी सूचना भी वहीं पर मिलेगी। आपके जो है रिजल्ट जब आता है तब भी उसकी सूचना वहीं मिलती है। तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, ठीक है, जो वैलिड है और जो मौजूद है इस वक्त जो चल रहा है, यही जो है वो आपको वहां पर डालनी है। आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट पर प्रदर्शित संबंधी विज्ञापन में अंकित बिंदुओं का ध्यानपूर्वक अध्ययन कर लिए हैं और विज्ञापन के अनुरूप सभी वांछित प्रमाण पत्र दस्तावेज मूल रूप से अभ्यर्थी के पास उपलब्ध हैं। सारी चीजें आपने डिटेल में पढ़ ली होगी। पिछले वीडियो में मैंने सारी चीजें जो है वो बताई थी, क्या एज है, क्या क्वालिफिकेशन है, ठीक है, हर चीज मैंने बता रखी है।
तो सारी चीज़ें आपने जो है वो देख ली होगी। कई बच्चे क्या होते हैं, इतनी चीज़ें जो है वो हम नहीं पढ़ेंगे, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो कर, भर देते हैं, बाद में जो गलतियाँ होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है कि एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड किए जाने वाले सभी वांछित प्रमाण पत्र दस्तावेज की जो स्कैन्ड कॉपी है तो पीडीएफ फॉर्मेट में और अधिकतम 100 केबी साइज में हो, इससे कम ना हो, 100 केबी साइज में होनी चाहिए। जिस सिस्टम से डेस्कटॉप और लैपटॉप से ही भरा जाएगा, मोबाइल से नहीं भरा जाएगा, ठीक है। इससे आवेदन भर रहे हैं तो अच्छी क्वालिटी का जो है वो वेबकैम आपके पास उपलब्ध हो और फोटो कैप्चर करते समय बैकग्राउंड सफ़ेद हल्के रंग का हो और पर्याप्त रोशनी उपलब्ध हो। तो जो बच्चे नहीं, जिनके पास डेस्कटॉप लैपटॉप जो है इसकी सुविधा नहीं है, तो ई में जो ई मित्र है उनके पास जो है वो जाकर अच्छे तरीके से जो है भरवाएं। वहाँ पर उनको बता दें कि पीडीएफ फॉर्मेट में जो है अधिकतम 100 के बी साइज़ का होना चाहिए जितने भी हमारे डॉक्यूमेंट हैं, ठीक है। इसके अलावा जो फोटो है वह भी बहुत अच्छे से जो है वो क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा जो अगर साइन की बात करें, अपलोड किए जाने वाले हिंदी अंग्रेजी हस्ताक्षर का स्कैन्ड इमेज जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में अधिकतम कितना 15 केबी साइज, ठीक है, इतने का उपलब्ध होना चाहिए। तो आपको नहीं पता है तो आप जो है ई मित्र के पास जाके उनको बोल देंगे तो आप इसी तरीके से जो है वो आपका काम करेंगे। ये गलती ना करें, फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तो फिर आपको ही परेशानी होती है। उसके बाद जो है वो आपको पता ही है कि रजिस्ट्रेशन जो है वो आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो पहले आपको करना है ऑथेंटिक साइट पर जाकर। ये है ऑथेंटिक साइट, और अगर आप जो है वो अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप यहाँ पर जाकर जो है वो अप्लाई करेंगे। और जिन बच्चों को नहीं पता है अप्लाई कैसे करना है, बिल्कुल वही प्रोसेस बताएँ तो नेक्स्ट वीडियो मैं इसी का बना दूंगी कैसे अप्लाई करना है। चाहे आप किसी भी स्टेट के हों, सभी को इसी तरीके से ही अप्लाई करना है। ऑथेंटिक साइट जो है यहाँ पर जाना है। सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन होगा, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है, बाद में जो है वो आप जो है अप्लाई कर पाओगे। तो डॉक्यूमेंट, फोटो, ये चीज़ें जो है वो मैंने आपको बता दी, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इनको हल्के में ना लें। 100 के बी साइज़ से भी जो है वो कम का अगर आप अपना प्रमाण पत्र या दस्तावेज की स्कैन कॉपी जो है यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में जो है वो अगर आप करवा देंगे, फॉर्म जो है वो रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। और दूसरी बात, बच्चे जो पूछ रहे थे कि हम जो है वो टीजीटी का जो है वो फॉर्म भरें, मैंने आपको अच्छे तरीके से पिछले वीडियो में जो बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती का बनाया था, प्लेलिस्ट में डाला जा चुका है, तो वहाँ पर अभी आप देख सकते हो। दोबारा से जाकर उस चीज़ को समझिए, हर चीज़ को समझ के ही काम किया करिए। आप जो है वो टीचर बनोगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आनी भी चाहिए जिनको आप आगे करने वाले हो। मैंने आपको बताया था कि जो आ, इंडिया में कहीं से भी जो है वो आपने बीएड किया है, ठीक है, डीएलएड किया है, तो ctet किया हुआ है, तो आप पीआरटी का फॉर्म भरोगे, केवल प्राथमिक शिक्षक के लिए फॉर्म भरोगे, ठीक है। चीज़ ध्यान में रखना है, प्राथमिक शिक्षक का ही आपको फॉर्म भरना है, ठीक है, ऑल इंडिया कैंडिडेट।
बाकी ऑप्शन जो है वो आपको चूज ही नहीं करने हैं, क्योंकि टीजीटी और पीजीटी ये केवल जो है वो अप्लाई कर सकते हैं बिहार के कैंडिडेट, ठीक है। बिहार के कैंडिडेट के लिए ये तीनों ऑप्शन है, पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी। बाकी जो अदर स्टेट के बच्चे हैं वो केवल और केवल प्राथमिक शिक्षक का ही भरेंगे। क्यों भरेंगे तो मैंने आपको ये भी बता दिया है कि टीजीटी और पीजीटी इसमें जो है वो बीटेट मांगा गया है, बिहार टेट मांगा गया है, तो आप तो अप्लाई कर ही नहीं सकते हैं, तो इसको तो भूल जाओ, ये आपके लिए नहीं है, ये आपके लिए नहीं है। बिहार से जो अदर स्टेट हैं उनके लिए टीजीटी पीजीटी यहाँ पर मौका नहीं है। 1,70,000 जो vacancy है उसमें केवल और केवल 80,000 तक जो है वो vacancy पीआरटी लेवल की है, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। ctet आपका जो है वो मांगा गया है, यहाँ पर बीएड आपने कर रखा हो या आपने डीएलएड आपने कर रखा हो तो आप जो है वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और कैसे अप्लाई करना है यदि आप नहीं कर पा रहे हैं, बच्चे अगर कमेंट में क्वेश्चन करते हैं तो मैं आपको बता दूंगी कैसे अप्लाई करना है। तो अगेन चैनल पर जो है आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें। Thank you.